वेलकम टूमाई चैनल आज देखिए फ्रेंड्स मैं आप लोग के लिए बहुत ही प्यारी बेबी बूटियस लेकर आई हूं तो यह मैं आज आप लोग को दो रंगों का बनाऊंगे बताना बहुत ही प्यारा है बहुत ही जी इसके लिए सबसे पहले हमने आप चालिस फंदे ले लिए हैं देखिए चालिस फंदे लेने के बाद हमने आप टोटल दस लाइन यह कंप्लेट की है जैसे आप काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौ, दस तो यह तो टोटल हमने यहां पे दस लाइन कंप्लेट की है दस दूनी 20 यानि 20 साथ से अब हमने आपके 40 फंदे है, तो 8-8 फंदे हम साइट-साइड में बंद करेंगे और बीच में हमने यह तो टोटल 24 फंदे रहेंगे, ठीक, तुछ हमसाब से पहले धिखन देजैबा कि हम पीछे की साइट से फंदे को आगे की साइट से बंद कर रहे हैं यह सिर्फ हम आठ फंदे बंद करेंगे तो देखिए दो फंदे को एक साथ हम बना रहे है नॉर्मल आपको बंद करना है जादा ना टाइट ना लूज तो यहां पर देखिए दो फंदे को एक साथ बुना फिर इस फंदे को इस पे लगे फिर यहां पर हम इन दोनों फंदे का एक करेंगे, दो हो गया, तिन, चार, पांच, छे, पार, और एक आठ, आठ फंदे हमने इधर पर लिए, बाकी के फंदे को हम सभी फंदे को उल्टा-उल्टा बना के आएंगे, फिर इस सट से भी हमने आठ फंदे को बन करना है, अब देखिए हम आगे की साइड आगे हैं, तो इस साइड भी हमने ऐसे ही आठ फंदे को बन करना है, देखिए दो फंदे को हमने, एक साथ बुना, फिर इस फंदे को इस पे लाएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और एक, आठ, आठ संदे में बना है, तिक, अब हम हम आपे जो मारे टोटल 24 संदे बचे हैं, आपको हमने ग्रीन कलर से बनाया है, ठीक, यहाँ पे सेकंड कलर हम, तो यह हमारा ओल्टा साइड है, तो उन सभी पन देखुएं, आपके ग्रीन कलर से, देखिए, ओल्टा ओल्टा बनायेंगे, अब हमारा, यह वाइट वाले का कोई गाम नहीं, आप चाहते हैं, आपके भाद में कट करें, जब हम सिलाई करेंगे, धागे हमें चाहिए, अब देखिए, आपके सभी पन देखो, हम पीछी की साइड से, ओल्टा ओल्टा बनाके, आगे की साइड आगे, तो आगे की साइड से, आपको यहाँ पर बौर्डर बनाना है, एक उल्टे और एक सीधे की हमने हापे border complete करना है दो से तीन इंच तो देखिए एक फंदा मुने हापे सीधे बनाया दागे को अपने साइड लाएंगे एक फंदा उल्टा फिर दागे को पीछे ले गए ऐसी हमने ये border complete करना है एक उल्टे और एक सीधे की नॉर्मल सी में border ये बनाना है ये देखिए यहापे हम एक उल्टे और एक सीधे की border बना रहे हैं पीछे ले जाएंगे उनको सीधा आगे की साइड से पूरी रो ऐसे complete करेंगे अब हम पीछे की साइड आ गया है फिंदे को बना के अब यहापे क्या करना है देखिए जो फंदर जैसा दिख रहा है वैसे आपको border बनाना है तो यहापे दिकिए यह पहला फंदा यह आपके सीधा दिख रहा है इसको हम सीधा बनाएंगे एक फंदर लागे एक उपनी साइड एक फंदर ऊल्टा यानि पीछे की साइड से देखिए सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा जो जैसे फंदा दिख रहा है ऐसे ही आपको ये border complete करनी है सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा ऐसे अब ये border हमने आपे 2 इंच यानि 8 से 10 सलाई हम बना के complete करेंगे चलिए border complete करके फिर आप लोग को दिखाते हैं देखिए फंड्स हमने आपे ये border complete कर लिया है जितना में चाहिए था हमने देखिए अंगुल से बता है ती अंगुल के हमने ये border complete की है टोटल हमने आपे 20 लाइंग बनाई है दोनों साइड से मिला के ठीक अब हम फंदे को बंद करेंगे पीछे की साइड से सभी फंदे को हम बंद करेंगे दो फंदे का एक करते हुए फंदे को आपने न जादा tight बंद करना है और ना ही जादा close करना है देखिए एक एक करते हुए हम सभी फंदे को हम बंद कर लेते हैं तो ये socks हमारा newborn baby से लेके चार मंत के बच्चे को आराम से आजाएगा अगर आप लोग इससे बड़ा बनाना चाहते हैं तो कॉमेंट कर सकते हैं कि आप लोग कितने बड़े बच्चे का बनाना चाहते हैं ये सबसे छोटे साइज से लेके चार मंत को आराम से आजाएगा चार मंद के बेबी को एक एक करते हुए आप में सभी पंदे को ऐसे बंद कर लेना है पंदे जब भी आप बंद करें तो पीछे की साइट से बंद करें इससे क्या होता है फिनिसिंग मारी बहुत अच्छी आती है आगे वी साइट से एक सिंपल पट्टी से बहुत ही प्यारी है सॉक्स बनके आएगे इसके पहले मैंने बहुत सारे सॉक्स की डिजाइन डाली है तो आप लोग जरूर ट्राई करें और लेखी दो का एक पिर लाश्ट में दो का एक करेंगे धागे को लंबा कटके इसको थोड़ा समने ऐसे बढ बादे करने सिर्फ ये ग्रीन वाले को सिलने के विए चाहते हैं कि आपको किसी भी चीज से कट कर सकते हैं इसको बचाएं धागे को अब यह पिसके अंदर से में के लोग देका यह हमारा रहा पर लॉव्त है अब देखिए अब द्यान से देखिएगा तो एक हमारी एंसे आ देकि एक अैसे लंबे श्टिप से हम त्व आप में आप इस पर आपको ऐसे जोया, श्दि जोए तो चले हम रहें, तो चले हम हम सिरुते हैं फिर आप लुँंक को दिखाते हैं कि इसकी सिलाई की वी करने हैं देखे फ्रेंट्स हमने ये ग्रीन वाले की सिलाई कर लिया है अब हम वाइट कलर के धागे में देखिए सुई को डाल लिया है अब यहां पे हम सिंपल सी आपको दोनों चैन से देखिए लेते हुए सिलाई करते हुए जाना है चेख देखिए यह आपको दोनों साइट के चैन से पिलाई करते हुए जाना है प्रत कर दो कर दो तो आ देखें अभू दो आता कि हम नहीं आपको नहीं बुलाई भी है यहां पर पोन लाइए सहरो की मसटप्र भी you ज़ो यह देखें के पर आपक्स अजी को मुलाई में कैसे शुयुख खींच इसको हम यह भी देखिए इधर से हमने ठाके देते हुए तीन ठाके देते हुए हमने गुलाई सिला ऐसे अब हम इधर से भी ऐसे अब हम इधर से गुलाई दे दिया इसको हम अब है यहां से आता है इस्ट्रेट सिला है फिर यहां पर हम गुलाई देखिसे लिए अब यहां पर देखिए हमने फिर से गुलाई देते हुए सिलना है ऐसे अब हम पर देखिए हम इसे पेखी पार्ट में ऐसे किया है अब इधर से हुए आज आज आज़ा है आज आज़ा है अज़ान में डालती हुए हमने हम इस पर इस पर इस गुलाई में सिलना है अब इसको हम देखिए सीना करेंगे एक्षा दार्व को आपको फ्रोसिया की मदश से इस इस दिखे सीरा करने के बाद इसको मैसे फोल्ड करेंगे इसको फोल्ड करने के बाद ये हमारी सॉक्स में छैसे बनके आई है ये देखिए हमने बुलाई में सिला और इधर भी सिला तो ये हमारा बहुत ही प्यारा सेव बनके आया है देखिए फ्रेंट्स किती खूपसूरत है ये बॉर्डर बनाने के बाद हमें डोरी बनाने के जरूरत नहीं होती है क्योंकि ये हमारे बच्ची के पैर से नहीं लिकलता है देखिए प्यारा सा है आप लोग ज़रूर इसको ट्राइक करें इसका सोल है और ये आगे के साइड है आप चाहें तो रात को अगर बच्ची को पहना रहे हैं तो आप पूरे ऐसे इसको पैर पे चड़हा सकते हैं त से भी बहुत ही प्यारा ये देखिये लोक आ रहा है जब आपस को फॉर्ड दरेंगे और बॉर्डर बनाने से यह हमारा एकदम टाइट रहेगा और बच्ची के पैड से नहीं निकलेगा तो आज की वीडियो आप लोग को कैसे लगे कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडिय है जाल को सबस्क्राइब के थैंक्यू